रेडी, थ्री टू वन शुरू। जल संसाधन पानी के वे स्रोत हैं जो मानव के लिए उपयोगी हैं या जिनके उपयोग की संभावना हो। विराम। पानी के उपयोग में कृषि, औद्योगिक, घरेलू, मनोरंजन हेतु और पर्यावरणीय गतिविधियाँ शामिल हैं। विराम। वस्तुतः इन सभी मानवीय उपयोगों में से ज़्यादातर में ताज़े जल की आवश्यकता है। विराम। पृथ्वी पर पानी की कुल उपलब्ध मात्रा अथवा भंडार को जलमंडल कहा जाता है। विराम। पृथ्वी पर मीठे पानी का ज़्यादातर भाग हिमनद और ध्रुवीय क्षेत्रों में हिम चादरों और हिम टोपियों के रूप में जमा है। विराम। शेष पिघला हुआ मीठा पानी मुख्यतः जल के रूप में पाया जाता है, जिसका एक छोटा सा भाग भूमि पर धरातलीय जल के रूप में या हवा के वायुमंडलीय जल के रूप में है। विराम पैरा। मीठा पानी एक नवीकरणीय संसाधन है। विराम। धरातलीय जल या सतही जल पृथ्वी की सतह पर पाया जाने वाला पानी है जो गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में ढाल का अनुसरण करते हुए सरिताओं या नदियों में प्रवाहित हो रहा है अथवा पोखरों, तालाबों और झीलों या मीठे पानी की आर्द्र भूमियों में स्थित है। विराम। किसी जल संभर में सतह के जल की प्राकृतिक रूप से हिमनदों के पिघलने से पूर्ति होती है। विराम। वह सतह से वाष्पीकरण और पृथ्वी के नीचे की ओर रिसाव के द्वारा खो जाता है। विराम। नदी के पूरे मार्ग में नीचे की ओर प्रवाहित जल की मात्रा केवल वही नहीं होती जो स्वतंत्र जलधारा के रूप में बहती हुई दिखती है, बल्कि नदी की तली के ठीक नीचे भी काफ़ी पानी प्रवाहित होता रहता है विराम। यह पानी तली के असंगठित पदार्थों के बीच से होकर बहता है, जैसे कि कंकड़ों और गोलाश्मों की मोटी परत के बीच से होकर विराम। ऐसे प्रवाह को अवप्रवाह कहते हैं विराम। पैरा। मनुष्य ने विज्ञान की सहायता से अपने लिए विभिन्न प्रकार के यंत्र बनाए विराम। कपड़े धोने के लिए वॉशिंग मशीन, बर्तन धोने के लिए डिश वॉश, फर्श साफ करने के लिए मशीन इत्यादि के रूप में आज मनुष्य ने अपने आसपास यंत्रों की एक पूरी फौज तैयार कर ली विराम। इसके बाद भी उसे एक ऐसे यंत्र की कमी महसूस हुई जो मनुष्य की तरह उसकी सेवा कर सके विराम। इसी कमी को दूर करने के लिए उसने मनुष्य की भांति कार्य कर सकने वाले यंत्र का निर्माण किया विराम। इसी यंत्र को रोबोट या यंत्र मानव कहा जाता है विराम। पैरा। जापान की कुछ कंपनियाँ अच्छे एवं प्रसिद्ध रोबोटों का निर्माण करती हैं विराम। एक ऐसा रोबोट भी है जो एक स्त्री की तरह दिखता है एवं जो लोगों का अभिवादन करने एवं उन्हें दिलासा दिलाने में सक्षम है विराम। चींटियों एवं मधुमक्खियों से प्रेरित होकर भी इनका निर्माण किया जा रहा है। ऐसे रोबोटों का अत्यधिक संख्या में निर्माण कर रोबोटों के एक झुंड का रूप दिया जाता है विराम। पैरा। रोबोट की अत्यधिक निर्भरता मनुष्य को आलसी और कामचोर बना सकती है विराम। रोबोट का शाब्दिक अर्थ है बंधुआ मजदूर विराम। ऐसी स्थिति में कुछ ऐसे अमीर और शक्तिशाली जो रोबोट खरीदेंगे, वे रोबोट के माध्यम से अपने प्रत्येक काम को अंजाम देना चाहेंगे, जिसके कारण बेरोजगारी बढ़ेगी। पूर्ण विराम।